Hi friends, good morning. मैं dr Lokesh Dave आपको फिर से आपके favourite homeopathic channel doctor Dave's health with homeopathy में वेलकम करता हूं। दोस्तों, आज हम दो टॉपिक्स पर बात करने वाले हैं। Twenty second reason for being a homeopath में dr burnett बताते हैं। नंबर एक तो जो एड़ी में हड्डी बढ़ जाती है, कई बार एड़ी की हड्डियाँ, हड्डी में एक exostoses हो जाता है, उसका उपचार कौन सी मेडिसिन से हुआ और उसकी मेडिसिन की खोज कैसे हुई। और नंबर दो के होम्योपैथिक डोज और पोटेंसी एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है, उसके बारे में बहुत अच्छी और संक्षिप्त शॉर्ट गाइडलाइन अगर आप एक होम्योपैथिक डॉक्टर हैं तो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल है, मैं आपको आज बताने वाला हूं इस एपिसोड में, इसलिए आप इस एपिसोड को पूरा देखें। और अगर आपने अभी तक भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले जाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको शेयर करें। चलिए अब शुरू करते हैं। मैं आपको इसकी हिस्ट्री बताता हूँ। डॉक्टर गार्थ विल्किंसन एक समय छुट्टियां बिताने के लिए आइसलैंड के माउंट हेक्ला लावा गए। वहाँ उन्होंने ये देखा कि वहाँ जो पशु चर रहे थे उनको बहुत सारी जगह पे मैक्सिलरी exostoses या यहाँ वहाँ कई जगह ग्रोथ्स, ओवर ग्रोथ्स देखने को मिली। तो जब उन्होंने, और चूँकि वो एक होम्योपैथ थे तो उनके दिमाग में कुछ आया और उन्होंने उस हेक्ला लावा की जो एशेस थी, वहाँ से जो एशेस थी उनको कलेक्ट करके अपने क्लिनिक लाए, वहाँ पे उसका डाइल्यूशन बनाया और इस तरह के जो केसेस थे, हड्डी बड़ी हुई लेकर या कहीं overgrowth लेकर जब आते थे तो उन्होंने उन केसेस को वो मेडिसिन हेक्ला लावा देना शुरू की और बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिले। उसी क्रम में उसी का एक केस, उसी तरह का एक केस dr burnett के पास जब आता है, ये बात है लगभग तीन जुलाई अठारह सौ अस्सी की, जब एक पंद्रह साल की यंग लेडी उनके पास आई और उसने अपनी कंप्लेंट बताई कि जो एड़ी में बहुत दर्द रहता है, और देखा तो वहाँ पता चल, उन्होंने जब उसको पालपेट किया और देखा तो देखा कि वहाँ हड्डी बड़ी हुई महसूस हो रही है जो कि लगभग एक वॉलनट के हाफ साइज़ के बराबर थी और वो चलने में बहुत तकलीफ़ देती थी या कभी-कभी अचानक अपने आप भी दर्द होने लगता था। वो लेडी अदरवाइज़ बहुत हेल्दी थी बच्ची और दूसरी कोई तकलीफ़ नहीं थी, मगर उसके दांत जो थे वो बड़े ख़राब थे, उनमें बड़ी समस्याएं थीं। इसके अलावा उसको ठंड में बहुत प्रॉब्लम होती थी, चिल्ड हो जाती थी, ब्लू हो जाती थी। इसके अलावा हाथ हाथ और पैर दोनों बुरी तरह से ठंड में फट जाते थे। तो इस पूरे केस को समझने के बाद, देखने के बाद जब टोटलिटी पे गए और नोटिस किया तो हेक्ला लावा टू एक्स में प्रिस्क्राइब की गई उस बच्ची को तीन तारीख को, और जब सत्रह तारीख को वो फॉलोअप करने आई तो लगभग उसका पेन पूरी तरह से बंद हो चुका था, कोई दर्द नहीं था। और उसके बाद उसको कंटिन्यू किया गया मेडिसिन। जब 25 सितंबर 1880 उस बच्ची को वापस पालपेट करके डॉक्टर बर्नेट ने देखा तो ना तो उसमें कोई दर्द था, ना कोई दिक्कत थी, दूसरी भी प्रॉब्लम सॉल्व हुई थी और पूरी तरह से वो जो बड़ी हुई हड्डी थी वो ठीक हो चुकी थी। अगर हेक्ला लावा का हम कंपोजिशन देखें तो उसमें साइलिशिया है, एल्यूमिना है, मैग्नीशियम है और कुछ फेरिक ऑक्साइड भी है। तो अगर हम इस कंपोजिशन को देखते हैं तो उसी बात से हमको अंदाज़ा लग जाता है कि ये किस तरह से exostoses या कोई भी overgrowth को डिसॉल्व करने में बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन है। और हम लगातार इसके बाद लगभग 200 सालों से इस मेडिसिन को यूज़ कर रहे हैं होम्योपैथिक चिकित्सक, और कई वंडरफुल केसेस को ठीक किया है, कई exostoses को हेक्ला लावा की मदद से ठीक किया गया है। वहीं आप जब किसी एलोपैथिक चिकित्सक के पास पास जाते हैं तो वो इस तरह के सभी केसेस में सिर्फ और सिर्फ सजेस्ट करते हैं सर्जरी कि भैया हड्डी बढ़ गई है इसको कटवा लो, एड़ी के नीचे हड्डी बढ़ गई है उसको कटवा लो, या आगे भी हम लोग कई कई जगह जहाँ भी हम overgrowth की बात करते हैं तो एलोपैथिक चिकित्सक उसको सिर्फ सर्जरी की सजेस्ट करते हैं। मगर होम्योपैथिक चिकित्सा में इस तरह की ओवरग्रोथ्स को ठीक करने के लिए बहुत सारी वंडरफुल रेमेडीज़ हैं और उसका उपयोग जनरल पब्लिक को ज़रूर करना चाहिए। किसी भी सर्जरी जाने के पहले ज़रूर होम्योपैथिक को एक अवसर देना चाहिए। इसलिए dr burnett इसको अपना twenty second reason for being a homeopathy मानते हैं कि ऐसी बीमारी जिसका एलोपैथी में कोई उपचार नहीं है, वही overgrowth के लिए होम्योपैथी में मेडिसिन्स हैं और लोग ठीक होते हैं, क्योर होते हैं, जड़ से इस तरह की ओवरग्रोथ्स वापस रिड्यूस हो जाती हैं और व्यक्ति अपना नॉर्मल लाइफ जीने लगता है। आज इसके आगे मैं आपको रूल ऑफ posology, जो होम्योपैथिक चिकित्सक हैं, कि डोज किस तरह से डॉक्टर बर्नेट ने एक बहुत सिंपल फार्मूला दिया है कि हमको डोज किस बेसिस पर देना चाहिए। तो अगर आप लोग, कई बार ये होता है कि चिकित्सक भी किसी एक साइड चले जाते हैं, या तो बहुत लो पोटेंसी यूज़ करने लगते हैं या बहुत हाई पोटेंसी यूज़ करने लगते हैं, जो कि गलत है, क्योंकि डोज जो है मेडिसिन का उतना ही इम्पॉर्टेंट है, पोटेंसी सिलेक्शन उतनी ही इम्पॉर्टेंट है जितनी कि मेडिसिन सिलेक्शन। अगर आपका मेडिसिन सिलेक्शन सही है और डोज और पोटेंसी सिलेक्शन गलत है तो कई बार रिजल्ट्स जैसे हम लोग चाहते हैं या जिस पेशेंट को जिस तरह से मिलना चाहिए उस तरह से नहीं मिलते हैं। तो इस केस इसके लिए उन्होंने एक बहुत सिंपल सी गाइडलाइन बताई है। Dose depends upon similitude of सिमिलिट्यूड की जो डिग्री है उस पर डिपेंड करता है। जितना ज़्यादा सिमिलिट्यूड होगा, मतलब सिमिलिमम, जितनी मेडिसिन और आ, बीमारी के बीच में समानता है, उतना ही पोटेंसी हाई जाएगी और उसका रिपीटिशन कम होगा। और अगर सिमिलिट्यूड लो है, यानी कि मेडिसिन और सिम्टम्स के बीच में मैच कम है, तो आपका पोटेंसी लो जाएगा और फ्रिक्वेंट रिपीटिशन होगा। उसको समझते हैं कैसे कि अगर एक जो डोज आपका जो वेरिएशन है वो from 200 potency to mother tincture तक हो सकता है। अगर सिमिलिट्यूड बहुत अच्छा है तो आप एक 200 की डोज की पोटेंसी को वीक में अगर एक बार भी देते हैं तो आपका रिजल्ट बहुत फेवरेबल होगा। वहीं अगर आपका सिमिलिट्यूड कम है तो आप मदर टिंचर को भी 10-10 ड्रॉप दिन में चार बार भी दे सकते हैं। So this is the way homeopathy should be practised. एक तरफा चलेंगे तो बिल्कुल काम नहीं देगा। सो फ्रेंड्स, ये तो एक छोटा सा आ, मैंने आज डोज एंड पोटेंसी के बारे में आपको बताया है जो dr burnett ने अपने ट्वेंटी सेकेंड Reason में मेंशन किया था। हम इसके बारे में एक डिटेल्ड वीडियो भी आगे बनाएंगे जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तब तक आपने अगर मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर से आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोगों तक इसका फ़ायदा पहुंचे। Thank you friends, मिलते हैं बहुत जल्दी। Till then take care, see you, bye bye.